सब्सक्राइब करें Science With VS channel को और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको मिलते रहें साइंस और मैथ्स के सुपर वीडियोस।
देखिए सर ये हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन और ये सीबीएसई 2014 में आया हुआ क्वेश्चन है, तो बहुत ज्यादा अच्छे तरीके से इसको बनाएंगे, मतलब नहीं भी आता आया होता तो भी अच्छे तरीके से बनाते, लेकिन फिर भी बनाएंगे सर। चलिए सर क्या बहस कर रहे हैं। देखिए सिंपल आपको क्या बोला है ना कि k की कोई एक ऐसी नॉन जीरो वैल्यू बताइए, non zero value, non zero यानी कि k is equal to zero का मतलब नहीं होगा इसमें, ठीक है। अगर आ भी जाता है तो उसको नेग्लेक्ट करेंगे, बताएंगे कैसे करना है, ठीक है। हाँ, नॉन जीरो वैल्यू बताइए जिसको अगर हम पुट करते हैं ना इस Quadratic Equation में, तो इस Quadratic Equation के दो, दो रूट्स आएंगे। अब Quadratic Equation है तो दो रूट्स आएंगे सर, मानना पड़ेगा आपको, दो रूट्स आएंगे, वो real प्लस में इक्वल होना चाहिए, real as well as equal होना चाहिए, ठीक है ना। समझ में आ गया ना, बस क्वेश्चन यही था, खत्म हो गया सर, खत्म हो गया, बंद कर दिए वीडियो। अब सॉल्यूशन देखेंगे हम लोग, ठीक है, क्वेश्चन खत्म हो गया। अब देखिए, अब हम लोगों के पास Quadratic Equation क्या गिवन है, nine x square minus three k x plus k equals zero, ठीक है। ये हमारा Quadratic Equation सिंपल गिवन है, सिंपल स्टैंडर्ड फॉर्म में भी है, जैसा हम लोग नोट, नोट करते हैं Quadratic Equation को वैसा दिया है। अब हमको real एंड इक्वल कब होते थे, कब होते थे आप बताइए सर, अब आप लोग बताइए, मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस में बताया, जब d is equal to zero होता था तब हमारे जो रूट्स आते थे वो real as well as equal आते थे, ठीक है। हाँ, तो कब आते थे, अब d is equal to zero आता है तो d का वैल्यू यहां जीरो रखना है, तो लिखना पड़ेगा आपको कि the roots, the roots of the quadratic equation are real and equal when या फिर if d is equal to zero। हमारा d का वैल्यू जब जीरो आएगा ना सर, तभी हम लोगों का जो इक्वेशन आएगा उसका जो रूट्स आएगा वो इक्वल एंड क्या होगा, real होगा, ठीक है। हाँ, तो d का वैल्यू जीरो यानी कि d का फॉर्मूला हमारा क्या होता है, पहले ये बताइए। D का फॉर्मूला कहता है कि b का स्क्वायर कर दीजिए, तो माइनस थ्री के का स्क्वायर कर दीजिए sir, minus four into a into c कर दीजिए, तो फोर इंटू ए आपका क्या है नाइन इंटू सी आपका क्या है k कर दीजिए, ठीक है। अब बोल रहे हैं कि d का वैल्यू आप जीरो रख दिए सर, पहले ही हमको बता दिया, क्वेश्चन में बता दिया कि d का वैल्यू आपका जीरो होना चाहिए, तो d का वैल्यू हम लोग हम लोग जीरो रख देंगे d की जगह पे। ये माइनस इंटू माइनस प्लस, क्योंकि स्क्वायर है ना ऊपर, नाइन का थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा नाइन, k का स्क्वायर क्या हो जाएगा के स्क्वायर माइनस, अब देखिए नाइन फोर क्या होता है, नाइन फोर थर्टी सिक्स होता है सर, के होता है तो के लिख दीजिए। अब यहां पे भी नाइन के, यहां पे भी नाइन फोर थर्टी सिक्स के, यानी कि क्या सर, क्या नाइन के नाइन के है, नाइन के कॉमन ले लीजिए। नाइन के जब आप कॉमन लेते हैं तो आपके पास यहां ब्रैकेट में क्या बचेगा, के बचेगा, माइनस यहां पे क्या बचेगा, फोर बचेगा। अब आपको पता है सर Quadratic Equation में आप लोगों ने स्टार्टिंग में एक चीज देखा होगा, क्या देखा होगा सर, क्या देखा होगा बताइए, क्या कि जब हम लोग देखते थे कि दो टर्म्स का मल्टीप्लिकेशन जब जीरो के इक्वल होता था तो क्या करते थे, या तो ये टर्म जीरो होता था या तो ये टर्म जीरो होता था, तो आइदर और और वाला कंडीशन लगाएंगे, तो आइदर आइदर क्या sir, either nine k equals zero और, और क्या है हमारे पास, k माइनस फोर इक्वल्स जीरो, ठीक है। नाइन के इक्वल्स जीरो यानी कि ये मल्टी, मल्टीप्लाई में इधर आके डिवाइड में जीरो से डिवाइड होगा जीरो ही होगा, तो k is equal to zero आपका फर्स्ट वैल्यू आया। सेकंड ये माइनस में इधर आके प्लस में, तो k is equal to plus four. अब सर आपको पता लगा क्या सर कि यहां पे क्या पूछा था आपको, नॉन जीरो वैल्यूज, ठीक है। तो therefore k is equal to zero और ब्रैकेट में आपको लिखना है नेग्लेक्टिंग, नेग्लेक्टिंग k equals zero. हम लोगों ने नेग्लेक्ट कर दिया k is equal to zero को। क्यों कर दिया? क्योंकि हमको मांगा ही नहीं था, तो क्यों देंगे सर, लेकिन अब निकल रहा है तो निकालना पड़ेगा ना, आपको दिखाना पड़ेगा। आपका क्वेश्चन भी बन गया और आंसर भी आ गया, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन। चलिए बढ़ते हैं आगे।